Principles of Systematics module 209. Annelids. Annelid is a phylum of invertebrate which is coelomate. ये पहला फाइलम है इनवर्टिब्रेट का जिसके अंदर ट्रू सीलोम मौजूद है, यानी इसकी बॉडी कैविटी के अंदर वो तमाम करैक्टर जो कि एक ट्रू सीलोम के अंदर मौजूद होने चाहिए वो एनालिड्स के अंदर मौजूद हैं। The body is bilaterally symmetrical, यानी इनकी बॉडी जो है उसको दो बराबर हिस्सों में एक ही प्लेन से डिवाइड किया जा सकता है। उसके अलावा they have long and segmented body, इसके बॉडी के अंदर सेगमेंटेशन है और इनके अंदर जो डिफरेंट बॉडी पार्ट्स हैं उनके अंदर लीनियर रेपिटेशन है, और ये जो प्रॉपर्टी होती है इसको मेटामेरिज्म कहते हैं, यानी serial repetition of body parts. इनकी बॉडी के अंदर बहुत सारे पार्ट्स ऐसे हैं जो कि डिफरेंट सेगमेंट्स के अंदर रिपीट होते हैं। यह ख्याल किया जाता है कि इनके अंदर जो डिफरेंट सेगमेंट्स हैं वो पुराने जमाने के अंदर हर सेगमेंट एक इंडिविजुअल, एक सेपरेट इंडिविजुअल हुआ करता था। बाद में इन्होंने इकट्ठा रहना शुरू किया और ये सारे मिलके इन्होंने एक एनिमल की फॉर्म इख्तियार कर ली। उसके बाद annelids are bilaterally symmetrical, they are triploblastic. Three germ layers मौजूद हैं इनके अंदर, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म। उसके अलावा इनके अंदर टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन मौजूद है। जैसा कि हमने स्पॉन्जेस और सिलेंट्रेट्स की बात की थी कि उनके अंदर टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन नहीं थी, स्पॉन्जेस के अंदर तो सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन थी। स्पॉन्जेस के बाद जो सिलेंट्रेट्स थे उनके अंदर टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन थी, लेकिन ऑर्गन फॉर्मेशन नहीं थी, लेकिन इनके अंदर बाकायदा ऑर्गन फॉर्मेशन मौजूद है। उसके अलावा the body is covered with a thin cuticle, they are coelomate. यह पहला ग्रुप है जिसके अंदर प्रॉपर सिलोम मौजूद है। Annelids in moist environment, moist soil, fresh water और मैरीन। सॉइल के अंदर भी रह सकते हैं जैसे कि अर्थवॉर्म, ये पानी के अंदर भी रह सकते हैं जैसा कि नेरीस समुद्र के अंदर भी रह सकते हैं। उसके अलावा इसकी बहुत सारी एनालिड्स की एग्जांपल्स हैं, लीच इसकी एग्जांपल है, इसके अंदर पैरासाइट्स भी शामिल हैं। They have parapodia and chitinous setae use for locomotion. अगर हम यहां पे इस तस्वीर के अंदर देखें तो इनके बॉडी के साथ ये स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर्स होते हैं, पैरापोडिया या सीटी, ये वो स्ट्रक्चर्स हैं जो इनको मूवमेंट के अंदर हेल्प करते हैं। Their body appear red due to presence of haemoglobin. इनके बॉडी के अंदर इनका जो ब्लड का कलर है वो रेड इस वजह से होता है कि इनके अंदर पिगमेंट मौजूद है। उसके अलावा excretory and nervous systems are present, यानी इसके अंदर बाकायदा नर्वस सिस्टम मौजूद है, डेवलप है, गैंग्लिया मौजूद है और इनके अंदर एक्सक्रीटरी सिस्टम भी मौजूद है। इनके अंदर नेफ्रीडिया मौजूद है। Digestive system is complete and develop. हमने निमाटोड्स के अंदर देखा कि उनका डाइजेस्टिव सिस्टम मौजूद था, लेकिन जो पैरासिटिक फॉर्म्स थी उनके अंदर डाइजेस्टिव सिस्टम रिड्यूस हो जाता है, लेकिन इनके अंदर डाइजेस्टिव सिस्टम मौजूद है। उसके अलावा रेस्पिरेशन के लिए भी इनके अंदर respiration happens through the general body surface, क्योंकि ये मॉइस्ट एनवायरनमेंट के अंदर रहते हैं तो मॉइस्ट सरफेस जो है वहां से गैस एक्सचेंज आसानी से हो सकता है। These invertebrates have true close circulatory system, यानी क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम से मुराद है कि इनका जो ब्लड है वो क्लोज ब्लड वेसल्स के अंदर सर्कुलेट करता है। सेक्सेस में भी सेपरेट और united wherein they are called hermaphrodite, यानी सेक्सेस सेपरेट भी हो सकते हैं, एक ही इंडिविजुअल के अंदर मेल फीमेल दोनों किस्म के ऑर्गन्स मौजूद हो सकते हैं। अगर ऐसी सूरत हाल है तो इस सूरत में इनको हर्माफ्रोडाइट्स कहेंगे। उसके बाद फर्टिलाइजेशन can be internal और एक्सटर्नल। अब इनके अंदर जो एग्जाम्पल्स हैं एनालिड्स के अंदर अर्थवॉर्म मौजूद है। जो अर्थवॉर्म है वो उसको नेचुरल प्लो भी कहते हैं, क्योंकि ये जमीन की जरखेजी को इंप्रूव करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसी तरीके से जो लीचेस हैं, लीच ये एक पैरासाइट है, जोंक जिसको हम कहते हैं, इनकी जो बॉडी है उनके अंदर स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर्स मौजूद होते हैं। इनका जो माउथ है वहां पे काइटिनस स्ट्रक्चर है, एक डिस्क की तरह का स्ट्रक्चर होता है जिसकी मदद से ये जो होस्ट है उसकी बॉडी के ऊपर जख्म बनाते हैं और उसका जो ब्लड है वो सक करते हैं। इनकी बॉडी से एक खास किस्म का केमिकल पैदा होता है जो कि ब्लड को मुंजमद नहीं होने देता और एक वक्त में ये बहुत सारा ब्लड अपने अंदर जमा कर लेते हैं और एक दफा अगर ये ब्लड जमा कर लें तो फिर काफी अरसे तक इनको दोबारा से फीडिंग की जरूरत नहीं रहती। तो हमने ये देखा कि जो फाइलम Annelida है ये बायलेटरली सिमेट्रिकल एनिमल्स हैं, इसके अंदर ये ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं, इसके अंदर सेक्सेस सेपरेट भी हो सकते हैं, यूनाइटेड भी हो सकते हैं, इनके अंदर ट्रू सिलोम मौजूद है, इसके अंदर पैरासिटिक फॉर्म भी मौजूद हैं, इसके अंदर ऐसी फॉर्म भी मौजूद हैं जो पैरासाइट्स नहीं हैं, इनके अंदर रीजनरेशन, इनके अंदर लीनियर रेपिटेशन है जिसको हम मेटामेरिज्म का नाम देते हैं। और इसकी एग्जांपल्स के अंदर हमने अर्थवॉर्म का जिक्र किया, लीचेस का जिक्र किया, पोलीकीट्स का जिक्र किया।